अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं आज आप लोग के लिए ये ribbon flower लेके आई हूँ। ये देख सकते हैं आप लोग कितना प्रीटी सा लग रहा था, ठीक है। एंड यहाँ मैं एक card ले लूँगी, ये मैंने दो इंच तक रखा है। अगर आप लोग इससे बड़ा या छोटा रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। एंड इस तरीके से जिस तरीके से मैं ribbon इस पर फोल्ड कर रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ। जितनी भी लेयर्स आप लोग को लेनी है आप लोग ले सकते हैं। जितना बड़ा flower बनाएंगे उतनी ज़्यादा आप लोगों को लेयर्स लेनी पड़ेंगी इसके ऊपर, ठीक है। एंड सिंपली इसके बाद मैं इसको कट कर लूँगी इस तरीके से, यहाँ से भी कट कर लूँगी एंड यहाँ से भी कट कर लूँगी, ठीक है। तो आप लोग देखें ये मैंने दो पीस इसके कट कर लिए थे आप लोगों को दिखाने के लिए। बाकी मेरा flower ऑलमोस्ट रेडी है, आप लोग देखेंगे, ठीक है। इस तरीके से मैं दो पीस मैंने इसको कट किए हैं एंड ये मैं पहले फ़ोल्ड करूँगी इस तरीके से। आप लोग देख सकते हैं दोनों के जो कॉर्नर है मैं उनको साथ लेके चल रही हूँ, ठीक है। और जो गलती आप लोग करते हैं वो मैंने लास्ट में समझाया है उसको डिटेल्स में कि आप लोग क्या गलती करते हैं, तो स्किप मत कीजिएगा, वो जाके ज़रूर देखिएगा लास्ट तक वीडियो, ताकि आप लोग को पता चले कि आप लोग क्या मिस्टेक्स करते हैं flower बनाने में, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम flower अपना कंप्लीट करेंगे। इसी तरीके से हम सारी पत्तियाँ बना के रखेंगे, ठीक है। एंड सिंपली यहाँ मैं वाइट flower बनाई तो मैंने वाइट पत्तियाँ बना ली हैं, लेकिन ब्राउन कलर का मैं आप लोगों को दिखा रही थी, इसमें मैं इस तरीके से ग्लू अटैच करके बनाऊंगी। ये देखें ये मैंने सारी अटैच करके रखी हैं, लेकिन मैं आप लोगों को एक लास्ट में पत्ती और अटैच करके दिखाऊंगी कि किस तरीके से ये अटैच होंगे, ठीक है। आप लोगों को दिखाती हूँ मैं। ये देखें ग्लू गन की मदद से हम इस पर थोड़ी सी ग्लू लगाएंगे, सिंपली थोड़ी सी ग्लू लगा के फिर हम इस पत्ती को इसके साथ अटैच करेंगे। ये देख सकते हैं आप लोग मैं किस तरीके से कर रही हूँ, ठीक है। इस तरह से हम इसको अटैच कर लेंगे एंड सिंपली अब इसको हम थोड़ा सा फोल्ड करेंगे, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा फोल्ड करके हम इसको ग्लू लगाएंगे। मैं आप लोग को दिखा रही हूँ कि किस तरीके से ये फोल्ड होगा, बट पहले हम ग्लू लगा लेते हैं, ठीक है। ये देखें इधर मैं थोड़ी सी ग्लू लगाऊंगी एंड सिंपली मैं इसको फोल्ड करूँगी थोड़ा सा, ठीक है। ये देखें इस तरीके से मैं कर लूँगी। उसके बाद मैं इस पर लाइन क्रिएट करती जाऊंगी ग्लू से, ठीक है। थोड़ी थोड़ी सी लाइन क्रिएट किएगा आप लोग, ठीक है, तो वरना ये ग्लू जो है जल्दी जल्दी सूखती जाएगी। मैंने एक साथ लगा ली थी बट ये थोड़ी सी ड्राई हो रही थी, इसलिए मुझे दोबारा लगानी पड़ी। तो आप लोग जो है थोड़ी थोड़ी सी लगा के इसको कीजिएगा, ठीक है, ताकि ये ड्राई ना हो। सिंपली अब मैं इसको फोल्ड करती जाऊंगी, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ। एंड अगर आप लोग इसके बीच में ये जो बीच वाला सेंटर आप लोगों को नज़र आ रहा है ना, मैं आप लोग को अभी बताती हूँ, ठीक है। ये बीच वाला सेंटर अगर आप लोग इसमें स्टिक लगाना चाहें तो वो भी लगा के इस तरीके से बना सकते हैं। ये flower आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अब जो मिस्टेक हम लोग करते हैं वो मैं आप लोग को सिखा रही हूँ। देखें आप लोग इस तरीके से करते हैं कि वो वाला साइड कॉर्नर जो होता है इसको आप लोग लेके अटैच कर देते हैं, वो वाला साइड छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से ये बाहर निकल जाता है। तो ये मिस्टेक आप लोग ना कीजिएगा, ठीक है। ये देखें किस तरीके से होगा, इस तरीके से आप लोग करेंगे तो ये नहीं होगा मसला, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं ये किस तरीके से कर रही हूँ मैं, दोनों कॉर्नर को साथ में ले रही हूँ, ठीक है। ये देखें दोनों कॉर्नर को मैं साथ में गर्म करके फिर इसको अटैच कर रही हूँ ताकि ये कॉर्नर, इसका जो दूसरा वाला कॉर्नर है ये ना निकले, ठीक है। इस तरीके से निकल गया ये, इस तरीके से करेंगे तो नहीं निकलेगा, तो यही बेस्ट है, ओके। तो इस तरीके से आप लोग कीजिएगा। एंड ये ऑलमोस्ट हमारा flower रेडी है। मैंने आप लोग को मिस्टेक भी बता दी है। एंड ये लिफ मैंने क्रोचेट से बनाए, ठीक है, क्रोचेट है ये। तो अगर आप लोग ये सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, मैं इसकी भी सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा एंड लाइक ज़रूर कीजिएगा video psnd आए। Thank.